Hi everyone, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कमज़ोर बच्चा यानी कि IUGR, intra uterine growth retardation, इसका क्या मतलब होता है। कमज़ोर बच्चा सब समझते हैं, सब मेरे पास आते हैं, अपने डॉक्टर के पास जाते हैं कि मैडम मेरे पेट में बच्चा ग्रो नहीं कर रहा है, बच्चे की ग्रोथ कम है, बच्चे का वज़न कम है, हमने दूसरे डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने बोला कि बच्चा कमज़ोर है। इसका टर्मिनोलॉजी यानी कि मेडिकल टर्मिनोलॉजी क्या है, उसको बोलते हैं IUGR, intra uterine growth retardation. तो आज इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। कितनी तरह के IUGR होते हैं, क्यों सोनोग्राफी में लिखा जाता है ओलिगोहाइड्रोमनियोस यानी कि पानी कम है, क्यों सोनोग्राफी में लिखा जाता है सिमेट्रिकल IUGR, asymmetrical IUGR, क्या मतलब होता है, कब हम ग्रोथ कर्व देखते हैं, सेंटाइल देखते हैं, 50th centile, 90th centile, इसका क्या मतलब होता है, आपको मोटी मोटी तौर पे पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोग आजकल बहुत जागरूक हो गए हैं, बहुत सारे वीडियोज़ आप लोग सुनते हैं, बहुत सारी किताबें पढ़ते हैं, गूगल में सर्च करते हैं, फिर आप अपनी रिपोर्ट के एनालिसिस लेकर हमारे पास आते हैं, डॉक्टर्स के पास आते हैं। तो अगर आपको खुद को नॉलेज होगी तो आप डॉक्टर्स का जो बताए हुई जो बातें हैं उसको ढंग से समझ पाओगे, आप कंफ्यूज नहीं होगे, नहीं तो आप इधर से उधर एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर तक घूमते रहोगे। अब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये कितने तरह के IUGR होते हैं, इनके कॉजेज़ क्या होते हैं, बच्चे में क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, माँ में क्या प्रॉब्लम्स होती हैं और आगे जाके क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। तो एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो IUGR यानी कि इंट्रा यूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन, अब ये पता कैसे चलता है? जब आपकी सोनोग्राफी होती है तकरीबन छठे सातवें महीने से, सातवें महीने से पहले हम कभी भी ग्रोथ रिटार्डेशन नहीं बोलते हैं। पानी की कमी आपकी 20 हफ्ते पे या 22 हफ्ते पे बताई जा सकती है, यानी कि ओलिगोहाइड्रोमनियोस। अगर आपके पेट के अंदर पानी कम है तो डॉक्टर आपको पाँचवें छठे महीने में बोल देंगे कि भाई सोनोग्राफी में पानी कम दिख रहा है, बट ग्रोथ जो है नॉर्मली सातवें महीने के बाद यानी कि 28 हफ्ते के बाद ही मेजर करी जाती है, क्योंकि इससे पहले हर बच्चा बहुत वेरी करता है, राइट। तो जो हम लोग जो आपको बताते हैं वज़न, आप लोग कई बार पूछते हैं मैडम सातवें महीने में छठे महीने में वज़न कितना होना चाहिए, तो जो हमारी किताबों में लिखा है, जो हम हमेशा कोट करते हैं, 28 वीक्स यानी कि 7 महीने पे बच्चे का वज़न तकरीबन 1 किलो होना चाहिए। अगर हम ग्राफ में इस वेट को प्लॉट करें, यानी कि हम ग्राफिकली इसको देखें, आप लोगों को ग्रोथ चार्ट्स मिलती है ना कई बार सोनोग्राफी के बाद, तो आप देखते होंगे हर ग्राफ में 3 लाइनें हैं।
सबसे नीचे वाली लाइन कहती है थर्ड सेंटाइल या किसी में 10th centile, बीच वाली कहती है 50th centile, ऊपर वाली कहती है 95th centile. तो इस बीच में 95th से 10th centile के बीच में जो बच्चा होता है वो एवरेज बच्चा होता है। यानी कि अगर मैं कह रही हूँ कि 7वें महीने में बच्चे का वजन करीब 1 किलो 1100 या 1200 ग्राम है, तो वो बच्चा नॉर्मल वेट के अंदर आ रहा है। ये जो शेडेड एरिया है 10th से लेकर 95th centile तक। जैसे ही बच्चा 95th centile के ऊपर उसकी ग्रोथ गई, यानी कि वो डॉट जो है ग्राफ के ऊपर चली गई, इसका मतलब आपका बच्चा बड़ा है, एवरेज बच्चे से बड़ा है। और जैसे ही नीचे आया, 10th centile से नीचे इसकी ग्रोथ आई, यानी कि बच्चे का पेट नापा गया, बच्चे का सिर नापा गया, बच्चे के पैर नापे गए, ज़्यादातर सबसे ज़्यादा असर आता है पेट पे। सबसे ज़्यादा असर अगर बच्चा कमज़ोर हो रहा है या मोटा हो रहा है तो उसका पेट बड़ा या छोटा होगा, उसके सिर और पैर पे इतना फ़र्क नहीं आता है। पैर की हड्डी नॉर्मली जो एज है, अगर बच्चा 28 हफ्ते का है तो बच्चा जो पैर की हड्डी है उस पर ज़्यादा फर्क नहीं आता, वो 28 ही दिखेगी, राइट। अगर बच्चे की पैर की हड्डी 28 हफ्ते दिख रही है और पेट जो है वो दिख रहा है 32 हफ्ते, 30 हफ्ते, या फिर 28 की जगह दिख रहा है 24 हफ्ते, 26 हफ्ते, यानी कि बच्चा कमज़ोर है। अगर 32 और 34 हफ्ते दिख रहा है, यानी कि ज़्यादा दिख रहा है 28 से, यानी कि बड़ा है, उसको हम मैक्रोसोमिया बोलते हैं। जो छोटा दिख रहा है, यानी कि अगर 28 हफ्ते की जगह, यानी कि पैर की हड्डी 28 हफ्ते बता रही है लेकिन पेट को मेजर कर रहे हैं तो वो आ रहा है 32 हफ्ते, 34 हफ्ते, यानी कि बच्चा बड़ा है, बच्चे का पेट बड़ा हो रहा है, यानी कि बच्चे का वजन ज़्यादा हो रहा है। तो या तो आपको डायबिटीज़ है या फिर कोई और कारण है जिस वजह से बच्चा बड़ा हो रहा है। अगर पैर की हड्डी 28 हफ्ते बता रही है और पेट बता रहे हैं कि नहीं 24 हफ्ते है, 26 हफ्ते, यानी कि 2 हफ्ते से कम है, 2 हफ्ते से ज़्यादा की डिस्पैरिटी आ रही है, इसका मतलब बच्चा आपका कमज़ोर है, IUGR है, ठीक है। तो ये तो मोटी मोटी तौर से हम सोनोग्राफी के बेसिस पे आपको बताते हैं कि बच्चे की ग्रोथ सही नहीं हो रही। दूसरा तरीका होता है डॉपलर्स। जब हमको डिसाइड करना है कि बच्चे को कब डिलीवरी करानी है, बच्चे को ठीक से ब्लड सप्लाई मिल रही है कि नहीं, कितनी दिनों से इस बच्चे को ग्रोथ की प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि बहुत दिनों तक ग्रोथ की प्रॉब्लम होगी तो बच्चे को न्यूट्रिशन कम मिलेगा, बच्चे को आवल से ब्लड कम मिलेगा, न्यूट्रिशन कम आएगा तो बच्चा धीरे धीरे कमज़ोर इतना ज़्यादा हो जाएगा कि वो नॉर्मल डिलीवरी के लायक नहीं रहेगा, या फिर उसके पेट में डेथ भी हो सकती है। ऐसे कारण, ऐसे केसेस में हम लोग कलर डॉपलर करते हैं, यानी कि रंगीन सोनोग्राफी। उसके बेसिस पे हम बताते हैं कि बच्चे को कितनी कमी हो रही है ब्लड की। तो उसमें अगर एबनॉर्मल लिखा हुआ आता है, जो कि SD ratios वगैरह होते हैं, तो उसमें हम डिलीवरी जल्दी कराने की कोशिश करते हैं। तो ये तो हो गए दो तरीके जैसे हम बताते हैं जिससे हमको पता चलता है कि बच्चा IUGR यानी कि कम ग्रो कर रहा है, यानी कि एक पानी की कमी और एक हो गया कि प्रॉपर सोनोग्राफी की बायोमेट्री से पता चल रहा है कि पेट जो है वो सिर और पैर के मुकाबले या तो छोटा है या बड़ा है। बड़ा है तो वो तो हम बात ही नहीं कर रहे मैक्रोसोमिया, हम बात कर रहे हैं IUGR यानी कि छोटा है, ठीक है। तो ये तो हो गए दो तरीके। अब कितनी तरह का IUGR होता है? सबसे पहले ग्राफ की बात करें तो जैसे मैंने बताया, अगर बच्चा 10th centile से नीचे है तो आ गया IUGR में, यानी कि कमजोर बच्चा है। अब 10th से भी नीचे एक और लाइन होती है जो किसी किसी ग्राफ में होती है, जिसको बोलते हैं थर्ड सेंटाइल। अगर वो बच्चा थर्ड सेंटाइल से भी नीचे है, यानी कि जो एवरेज बच्चा है उसका 1/3 भी उसका वेट नहीं है, इसका मतलब ये बच्चा बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, सिवियर IUGR है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। 10th से लेकर थर्ड तक अगर ये बीच में है तो ये एवरेज है।
एवरेज IUGR है, इसको आप मॉडरेटली IUGR कह सकते हो, इसको मैनेज करेंगे दवाइयों से। थर्ड सेंटाइल से नीचे है तो शायद डिलीवरी ही कराएंगे डॉक्टर, डिपेंडिंग कि उस समय आपका जेस्टेशनल एज, आपका प्रेगनेंसी कितना ज़्यादा है, कितने वीक्स पे पहुंच गई है, कौन से महीना चल रहा है। और अगर बच्चा अराउंड 10 सेंटाइल चल रहा है, मतलब कि उस एरिया जोन के अंदर है 10 से 50 के बीच में, तो माइल्ड IUGR है, उसमें ज़्यादा घबराने की बात नहीं होती है। तो ये तो हो गया ग्राफिकली हम इसको कैसे देखते हैं कि कितना है, माइल्ड है कि मॉडरेट है कि सिवियर है। एक आता है symmetrical and asymmetrical. Very simple. Symmetrical यानी कि बच्चे की पूरी बॉडी एक ही रेशो में चल रही है, यानी कि अगर बच्चा हमारे हिसाब से सोनोग्राफी में शुरू शुरू में जब सोनोग्राफी करी तो उस समय जब कंसीव करा तो वो बच्चा जिस हिसाब से होना चाहिए था उस हिसाब से अभी नहीं दिख रहा है। यानी कि अगर आज बच्चा सोनोग्राफी के हिसाब से 28 हफ्ते का होना चाहिए था, क्योंकि इसकी सोनोग्राफी शुरू में हुई थी जब ये जस्ट कंसीव हुआ था, तो उस समय ये LMP यानी कि आपके डेट से मैच हो रहा था। धीरे धीरे 7वें महीने तक पहुँचते पहुँचते इसके सारे पैरामीटर्स, इसका सिर, इसका पेट, इसका पैर, सब 28 की जगह 24 या 20 या 22 रह गए, तो उसको बोलते हैं सिमेट्रिकल IUGR। यानी कि शुरू से ही इस बच्चे की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हुई। उसके कारण क्या होते हैं मैं बाद में बताऊंगी। उसके कारण जनरली बच्चे से रिलेटेड होते हैं, यानी कि बच्चे के अंदर कोई अंदरूनी खराबी है जिस वजह से वो बच्चा कभी ठीक से ग्रो ही नहीं किया। ठीक है। दूसरे तरह का IUGR जो कि बड़ा ही कॉमनली सीन IUGR है और बड़ी आसानी से उसका ट्रीटमेंट भी होता है और ऐसे बच्चे पैदा होने के बाद उनको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती, वो होता है एसिमेट्रिकल IUGR। Asymmetrical IUGR यानी कि एसिमेट्री यानी कि बच्चे का कुछ पैरामीटर्स यानी कि सिर और पैर वो बड़े हैं लेकिन पेट छोटा है। तो ऐसे केसेस में एसिमेट्रिकल IUGR में क्या होता है, 5वें छठे महीने में या 7वें महीने में बच्चे को कहीं ना कहीं कोई ब्लड की कमी हुई, पानी कम हुआ, प्लासेंटा से आंवल से खून आना कम हुआ, उसको न्यूट्रिशन, उसको खाना कम मिल रहा है, उसको पानी बाहर कम मिल रहा है, उस वजह से उसका पेट छोटा हो गया लेकिन बाकी की जो बॉडी वो बढ़ गई। ऐसा क्यों होता है? बच्चे के अंदर एक मैकेनिज्म होता है जिसकी वजह से जब भी उसको न्यूट्रिशन कम मिलता है, खाना कम मिलता है, तो वो सारा खाना ब्रेन की तरफ फेंकता है जिससे ब्रेन डेवलप हो जाए। तो ब्रेन बड़ा रह जाता है, यानी कि ब्रेन और हड्डी, जो पैर की हड्डी है वो बिल्कुल सही चल रहे होते हैं, लेकिन पेट को क्योंकि खाना नहीं मिल रहा, बाकी सारा खाना इधर उधर जा रहा है, तो पेट छोटा हो जाता है। इसको बोलते हैं एसिमेट्रिकल IUGR। तो जब भी आपके डॉक्टर एसिमेट्रिकल IUGR लिखें, आप देखना कि आपके बच्चे की पैर की हड्डी और सिर जो है वो बड़े हैं लेकिन पेट उस मुकाबले छोटा है। तो एसिमेट्रिकल एंड सिमेट्रिकल IUGR में क्या क्या रीजंस होते हैं ये मैं आपको अब बताती हूँ। तो अगर हम देखें कि पेट के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं या तो माँ के अंदर प्रॉब्लम है, माँ को कोई बीमारी है, या फिर बच्चा सही नहीं है, बच्चे को कोई बीमारी हो गई है, या फिर आंवल जो बनी है वो सही नहीं है। यानी कि बच्चे में माँ में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, माँ के अंदर आंवल ही ठीक से नहीं बनी है। अब वो तो किसी के हाथ में नहीं है, कोई भी चीज़ किसी के हाथ में नहीं है, माँ की बीमारी भी उसके हाथ में नहीं है, बट हाँ उसको ट्रीटमेंट करके उसको कंट्रोल में लाया जा सकता है। बच्चे को अगर कोई बीमारी हो गई, अगर ट्रीटेबल है तो कर सकते हैं, नहीं तो अगर कोई क्रोमोसोमल प्रॉब्लम है तो अपने हाथ में नहीं है। तो बच्चे के अंदर मोटी मोटी तौर पर अगर सिमेट्रिकल IUGR है, यानी कि शुरू से बच्चे की ग्रोथ सही नहीं है, तो ज़्यादातर उसमें कॉज बच्चा होता है, उसका कारण बच्चा होता है। बच्चे के अंदर या तो डाउन सिंड्रोम है, या फिर ट्राइसोमी 18 है, 13 है, कोई सिंड्रोम है जो कि हम डबल मार्कर ट्रिपल मार्कर में चेक करते हैं।
राइट। सबका नहीं करते, बट अगर हमको शक होता है तो करते हैं। सबका इसलिए नहीं करते क्योंकि बेकार में कॉस्ट बढ़ती है आपके ट्रीटमेंट की, बहुत पैसा लग जाता है, प्लस जो रिपोर्ट आती है वो भी 100% रिपोर्ट नहीं होती, उसके बाद और टेस्ट करो, एमनियोसेंटेसिस करो, NIPT करो, बहुत सारे टेस्ट होते हैं। तो अगर बच्चे को कोई क्रोमोसोमल प्रॉब्लम है, या तो आधे से ज़्यादा बच्चे एबॉर्शन में चले जाते हैं, अपने आप कुदरत उनको ख़त्म कर देती है, वो निकल जाते हैं, पहले 3 महीने के अंदर ही एबॉर्शन हो जाता है, या फिर अगर वो बढ़ते हैं आगे तो आगे जाकर उनको IUGR होता है और वो सिमेट्रिकल IUGR होता है क्योंकि उनको क्रोमोसोमल प्रॉब्लम है। या फिर बच्चे के अंदर कोई ऐसी डिफेक्ट है, अंदरूनी प्रॉब्लम है, ठीक से दिल नहीं बना, ठीक से उसकी किडनी नहीं बनी, या फिर उसके हाथ पैर टेढ़े मेढ़े हैं, ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा एक प्रॉब्लम है जिसमें हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी होती हैं, या फिर पेट का जो आधा हिस्सा है वो खुला हुआ है, पेट की सारी आंतें बाहर पड़ी हुई हैं, उसको ऑम्फेलोसील बोलते हैं। तरह तरह के डिफेक्ट्स होते हैं बच्चों में। तो बच्चों में कोई डेवलपमेंटल डिफेक्ट या क्रोमोसोमल डिफेक्ट अगर है तो वो बच्चा सिमेट्रिकल IUGR में जाएगा। फिर आते हैं बच्चों के इन्फेक्शंस। बच्चों के इन्फेक्शंस ज़्यादातर माँ से ही आएंगे क्योंकि ऑब्वियसली बच्चा माँ के अंदर है, तो माँ के अंदर कोई टॉर्च इन्फेक्शन हो गया, टॉक्सोप्लाज्मोसिस, रूबेला, साइटोमेगालोवायरस बड़े रेयर हैं, बहुत अनकॉमन है, बट अगर हो गए और वो बाई चांस बच्चे में चले गए, चिकन पॉक्स चला गया, तो ऐसे बच्चे या तो पेट के अंदर डेथ हो जाती है या फिर ऐसे बच्चे शुरू से ही IUGR रहते हैं, उनकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं होती। तो ये तो हो गए बच्चे के कॉजेस। अब आते हैं माँ के कॉजेस पे। माँ के कॉजेस में जो एपिडेमियोलॉजिकल कॉजेस हैं, यानी कि जो बड़े ही कॉमन सेंस वाले कॉजेज हैं, वो है कि भाई पुअर न्यूट्रिशन है, लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस है, यानी कि बहुत पुअर फैमिली से पुअर न्यूट्रिशन वाले लोग हैं, या फिर जिनका शुरू से लो BMI है, उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा, या फिर बहुत हाई ऑल्टीट्यूड में रहते हैं। जो बहुत हाई ऑल्टीट्यूड में रहते हैं उनको ऑक्सीजन की कमी रहती है। जैसे जितने भी नॉर्थ पार्ट है ऑफ इंडिया है, जो बहुत ही ठंडी स्टेट्स हैं, कश्मीर हो गया, उनसे भी ऊपर हो गए, तो ऐसे केसेस में क्या होता है, लेह लद्दाख वगैरह में उनको ऑक्सीजन कम मिलता है। तो जब ऑक्सीजन कम मिलता है तो प्लासेंटा में ऑक्सीजन कम जाता है, आवल से ऑक्सीजन कम जाएगा तो बच्चा भी ग्रोथ कम करेगा। तो या तो पुअर न्यूट्रिशन है, या फिर माँ को कोई ऐसी बीमारी है जिस वजह से उसकी भूख प्रॉपर नहीं है, या फिर वो स्मोकर है, या फिर वो अल्कोहल बहुत ज़्यादा लेती है, या टोबैको च्यूइंग है, इन सब केसेस की वजह से अंदर आवल ठीक से बनती नहीं है, माँ का न्यूट्रिशन पुअर रहता है तो बच्चे को भी न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिलता, राइट। तो ये तो हो गए कुछ प्रॉपर you can say जो ऐसे कॉजेज जो कि बड़े साफ दिखते हैं कि हाँ भाई इस वजह से ऐसा हो रहा है। कुछ ऐसी होती है प्रॉब्लम जो कि दिखती नहीं है, पता नहीं चलती, बट होती है। जैसे माँ के अंदर क्रॉनिक हाइपरटेंशन है, शुरू से उसका बीपी तेज है, या फिर उसको शुरू से डायबिटीज़ है। डायबिटीज़ के जो बच्चे हैं नॉर्मली वो मोटे पैदा होते हैं, बट अगर स्मोकिंग है या फिर उसको बीपी हाई है, या फिर उसको कोई रीनल डिजीज़ है, उसको कोई कार्डियक डिजीज़ है माँ को, तो ऐसे केसेस में क्योंकि माँ ऑलरेडी दवाइयों पर है, ऑलरेडी स्ट्रगल कर रही है, खुद की हेल्थ के साथ साथ इतनी सारी दवाइयाँ खा रही है, तो ऐसे केसेस में बच्चा नॉर्मली कमज़ोर पैदा होता है क्योंकि प्रॉपर आवल का बनना, प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलना बच्चे को इम्प्रॉपर रहता है। कुछ ऐसी दवाइयाँ भी होती हैं जो कि माँ के बच्चे को कमज़ोर करती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल फेनेटोइन है, माँ को मिर्गी के दौरे आते हैं जिसको हम एपिलेप्सी बोलते हैं, या फिर माँ को ब्लड थिनर दवाइयाँ चल रही हैं, यानी कि उसको ऑलरेडी कभी क्लॉटिंग हो चुकी है पैर में, DVT हो चुका है, और ऐसे केस में उसको वॉरफरिन चल रहा है जो कि ब्लड को पतला रखता है, तो ऐसे केसेस में बच्चों में एबनॉर्मेलिटी हो सकती है, बच्चों की ग्रोथ इंप्रॉपर हो सकती है।
फिर बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन कि मैडम प्रेगनेंसी में कितना गैप होना चाहिए। वैसे तो कहते हैं कि भाई जैसे मैंने कई बार बताया कि सिजेरियन के बाद 6 महीने के अंदर टांके पूरे ठीक हो जाते हैं, 3-4 महीने में टांके पूरे गल जाते हैं, आप चाहें तो वापस प्रेगनेंसी कर सकते हैं। बट क्योंकि आप ऑलरेडी बच्चे को पाल रहे हो, आपका खुद का न्यूट्रिशन अभी प्रॉपर नहीं हुआ है, आपकी बॉडी में हीलिंग नहीं हुई है, तो जितनी जल्दी जल्दी बच्चा होगा उतना माँ भी कमज़ोर होगी, बच्चे को भी उतना न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। आप ऑलरेडी एक बच्चे को पाल भी रहे हो, उसको दूध भी पिला रहे हो, दूसरा बच्चा पेट में आ गया तो न्यूट्रिशन कहाँ से मिलेगा, ठीक है। Then तीसरी चीज़, माँ की एज बढ़ती है तो धीरे धीरे बच्चों में भी IUGR हो सकता है। हालांकि ज़्यादातर जैसे जैसे पैरिटी बढ़ती है, पैरिटी यानी कि जितनी बार बच्चे होते हैं, पहले बच्चे में इतना वेट नहीं होता, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ वाला ज़्यादा बड़ा होता है, ज़्यादा मोटा होता है, बट एज के साथ साथ न्यूट्रिशन भी पुअर होता है और अगर बार बार बच्चे होंगे तो माँ कमज़ोर होती है, ऐसे केसेज में बच्चे भी कमज़ोर पैदा होते हैं। एक और बीमारी होती है सिकल सेल डिजीज़, जो कि बहुत कॉमन नहीं है बट एक ब्लड की बीमारी है जिसमें कि बच्चे नॉर्मली कमज़ोर होते हैं। थैलासीमिया हो गया, जितनी भी ब्लड की बीमारियां ये बच्चों को कमज़ोर करती हैं। फिर आते हैं last but not the least, जो कि बहुत कॉमन है, वो है प्लासेंटा। अब आंवल जो है वो दोनों बच्चे और माँ से रिलेटेड है। बच्चे में प्रॉब्लम है, माँ में प्रॉब्लम है, सबसे पहले असर आंवल पे ही पड़ेगा क्योंकि बीच का कनेक्शन आंवल ही है। तो आंवल या तो खुद ही खराब है, खुद ही में कुछ प्रॉब्लम है, यानी कि उसके अंदर कोई ट्यूमर है आंवल के अंदर, या आंवल की जो पोजीशन है वो सही नहीं है, यानी कि प्लासेंटा प्रीविया है, नीचे आई हुई है, या फिर वो जगह से हिल गई है, उसको एब्रप्शन बोलते हैं, आधी से ज़्यादा हिल चुकी है तो पीछे ब्लड कलेक्ट हो गया है। या फिर कभी कभी ऐसा भी होता है कि आंवल के ऊपर जो कॉर्ड होती है, जो नाल होती है, वो ठीक से इंसर्ट नहीं होती है, वो भी एक तरह का डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है, यानी कि शुरू में जो 3 हफ्ते के अंदर जब बच्चा कंसीव होता है उस समय आंवल बन रही है, उस समय कॉर्ड ठीक से बनी नहीं, उसमें ना माँ कुछ कर सकती ना बच्चा कुछ कर सकता है, किसी की दिक्कत नहीं, किसी की गलती नहीं है, लेकिन आंवल की प्रॉपर ना बनने की वजह से बच्चे को ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं मिलती। ये तो हो गई आंवल के खुद के कॉजेस। फिर बाकी अगर माँ में कोई प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन है, PIH हो गया है, या फिर डायबिटीज़ है, anything related with maternal disease, कोई भी मदर की डिजीज़ है या बच्चे की डिजीज़ है, तो आंवल के अंदर ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं होगा और बच्चे को IUGR होगा और पानी की कमी भी होगी। तो पानी की कमी यानी कि ओलिगोहाइड्रामनियोस और IUGR साथ साथ चलते हैं। अब हम इतना क्यों डिस्कस कर रहे हैं, हमको क्या पड़ी है IUGR होगा तो होगा, नहीं भाई, अगर IUGR है तो बच्चा सिर्फ कमज़ोर ही पैदा नहीं होगा, बच्चे को और भी प्रॉब्लम्स होती हैं। ऐसा बच्चा पहली बात तो बहुत रिस्क होती है कि पेट में उसको उसकी डेथ हो जाए। पेट में कई बार वो पॉटी कर देता है, जिसको मिकोनियम एस्पिरेशन बोलते हैं। अगर उसने पॉटी कर दी तो ऐसे केस में कई बार पता ही नहीं चलता और बच्चा अंदर ही अंदर उस पॉटी को पी जाता है। अंदर ही अंदर तो पता नहीं चलता क्योंकि उस समय तो उसका दिल चल रहा होता है, सांस उसको लेनी नहीं है। जैसे उसको बाहर निकालते हैं वो जो पॉटी उसने पी रखी है वो यहाँ जाम कर देती है और बाहर निकलने के बाद जैसे उसके फेफड़ों को खुलना होता है, उसको सांस लेनी होती है, वो सांस नहीं ले पाता। इसलिए मिकोनियम एस्पिरेशन बहुत ही गंदी बीमारी है। बहुत सी बार पेशेंट्स डॉक्टर से लड़ते भी हैं कि मैडम आपने बताया क्यों नहीं है, सर आपने बताया क्यों नहीं, बच्चा मर जाएगा, क्योंकि डॉक्टर को खुद को नहीं पता था कि अंदर आंवल अंदर बच्चे ने पॉटी कर दी।
अगर अंदर बच्चे ने पॉटी कर दी तो कैसे पता चलेगा? कोई तरीका नहीं, जब तक नीचे से पानी हरा हरा नहीं आएगा, जब तक पानी की थैली नहीं फूटेगी डॉक्टर को पता नहीं चलेगा। बच्चे की धड़कन सही चल रही है, जैसे ही बच्चा बाहर निकला उसके फेफड़ों ने खुलना शुरू किया, क्योंकि अंदर तो वो सांस लेता नहीं। जब वो सांस लेता है तब वो यहाँ पर मेकोनियम फंसा हुआ होता है, उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे बच्चे जनरली सर्वाइव नहीं कर पाते। तो मेकोनियम एस्पिरेशन बहुत गंदी बीमारी है जो कि भगवान ना करे किसी को, ठीक है। अब इसके अलावा क्या प्रॉब्लम्स होती हैं? बच्चे ने मान लो मेकोनियम नहीं पिया या पी भी लिया, डॉक्टर ने उसको बचा लिया, तो आगे जाके उसको आंतों में इन्फेक्शन, उसको फिट्स आना, उसके ब्रेन में इन्फेक्शन, उसको HIE यानी कि एनकेफेलाइटिस, एक तरह का ब्रेन का इन्फेक्शन, नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस, उसकी ब्लड में शुगर कम हो सकती है। मतलब इन बच्चों को धीरे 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 बहुत सारी प्रॉब्लम्स डेवलप हो सकती हैं जो कि आगे जाके बहुत ही खतरनाक हो सकती है। इसलिए हम IUGR बच्चे को बहुत ठीक से ट्रीट करते हैं और टाइमली उसको निकाल देते हैं, क्योंकि जिंदा भी बच्चा निकाल दिया उसके बाद भी आगे जाके उसको प्रॉब्लम्स होती हैं। माँ में क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं? माँ के अंदर भाई ऑब्वियसली अगर IUGR है तो बार बार उसकी जांचें होंगी। एक तो ये बहुत बड़ी टेंशन की बात होती है माँ के लिए, फाइनेंशियली उसके लिए प्रॉब्लम है, बार बार आके जांचें कराना, इतना खर्चा होना, प्लस इतनी हॉस्पिटल की विजिट्स लगती हैं, टेंशन खुद एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है माँ के अंदर, उसकी वजह से उसको स्ट्रेस बढ़ता है, उसका BP बढ़ता है, इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरीज, सिजेरियंस, इन सब में माँ का ब्लड लॉस होता है। तो एक तरह से माँ के ऊपर भले डायरेक्ट इफेक्ट ना हो बट इनडायरेक्ट माँ के ऊपर बच्चे की IUGR की वजह से बहुत इफेक्ट पड़ता है। अब ये बच्चे पैदा हो गए, सब कुछ ठीक चला, आगे जैसे जैसे बड़े होते हैं आगे जाके क्या प्रॉब्लम्स होती है। अगर IUGR बच्चा है तो आगे जाके इसको डायबिटीज़ हो सकती है, टाइप 2 डायबिटीज़, जो कि इंसुलिन डिपेंडेंट नहीं होती है बट टाइप 2 डायबिटीज़ हो सकती है। इसका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, ये बच्चा बड़े होकर हाइपरटेंसिव हो सकता है, क्योंकि इसकी किडनीज में शुरू से प्रॉब्लम थी, जब ये पैदा हुआ था इसको प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिली थी, तो किडनीज में आगे जाके किडनी वाला हाइपरटेंशन हो सकता है, किडनी की वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है। आगे जाके इन बच्चों में ओबेसिटी हो सकती है, खाने की बहुत ज़्यादा, एक वो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा एपेटाइट बढ़ सकती है इनकी, खाने को लेके बहुत ज़्यादा इनकी तलब बढ़ती है, जिसकी वजह से आगे जाके इनको टाइप 2 डायबिटीज़, साथ में इनको मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। Last but not the least, इनमें डेवलपमेंटल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हो सकता है कुछ बच्चे इतने इंटेलिजेंट ना पैदा हों, धीरे धीरे जैसे जैसे बड़े होंगे इनकी इंटेलेक्चुअल डिलेज, इनकी लर्निंग डिफिकल्टीज, ये सब हो सकती हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स की वजह से IUGR को बहुत सीरियसली लें। अगर आपके डॉक्टर कह रहे हैं बच्चा कमज़ोर है, प्लीज़ उसको ध्यान से देखें, ध्यान से दिखाएं, घड़ी घड़ी डॉक्टर ना बदलें, जहां पर प्रॉपर इलाज चल रहा है वहीं कराएं। डॉक्टर बोल रहे हैं सिजेरियन करने का तो करवा लें। इसमें कई बार हम लोग 34 हफ्ते से पहले अगर बच्चा निकालते हैं तो बच्चे की लंग मैच्योरिटी के लिए बेटनीसॉल का इंजेक्शन देते हैं, जो कि कई लोगों को पता होगा, स्टेरॉइड का इंजेक्शन देते हैं, जिससे कि बच्चे की लंग्स जब निकले बच्चा तो फैलने में और फूलने में वो इंजेक्शन मदद करता है। सो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, आपको ये लिए काफ़ी नॉलेजेबल रहा होगा। आप इस वीडियो को शेयर करिए बाकी लोगों से भी, जिससे लोगों को पता चले कि IUGR क्या होता है और डॉक्टर की बताई हुई आधी बातें अब आपको समझ में आने लग जाएंगी। और मुझे फॉलो करिए मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, जो कि आपको दिख रहे हैं यहाँ पर। अगर मेरे से आपको डायरेक्ट कंसल्ट करना है, वीडियो कॉल या वॉइस कॉल, तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें, ये साइलेंट नंबर है, सिर्फ व्हाट्सएप करें। और या फिर आप मेरी वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली क्लिक करके वहाँ बटन है कंसल्टेशन का, आप मेरे से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। Thank you very much, जल्द मिलूंगी नए वीडियो के साथ।